सो लास्ट की वीडियो में अपन ने समझा था कि पेज, प्रोफाइल एंड ग्रुप्स के बारे में डिफरेंस क्या होता है एंड उसका बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्या होता है, ये अपन ने समझा था। तो आज की इस वीडियो में अपन समझने जाएंगे बेसिकली कि फेसबुक एड अकाउंट और business manager and personal ad account, इन तीनों का मतलब क्या होता है एंड बेसिकली इसमें एक बेसिक डिफरेंस क्या होता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। सबसे पहले अपन समझते हैं यहाँ पर कि Business Manager क्या होता है और Business Manager की यहाँ पर इंपॉर्टेंस क्या होती है, इस चीज़ को अपन यहाँ पर समझते हैं। Business Manager ये क्या होता है कि इसके अंदर अपन मल्टीपल एड अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। मैं एग्जांपल देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर अपन समझते हैं कि Business Manager क्या होता है। Business Manager क्या होता है कि ये किसी भी बिजनेस के यूज़ के लिए होता है। बेसिकली फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई एजेंसी हैं, अगर आप कोई यहाँ पर एजेंसी हैं, ठीक है, या फिर कोई कंपनी है, ठीक, तो आपको यहाँ पर यूज़ करना चाहिए Business Manager, ठीक। ये कोई लाइक एक एड अकाउंट नहीं होता है सिंपल सा। यहाँ पर आप मल्टीपल बिजनेसेस हैंडल कर सकते हैं, मल्टीपल क्लाइंट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक। यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हैं अपने एड अकाउंट्स, एक नहीं बहुत सारे एड अकाउंट मैनेज मैनेज कर सकते हैं, ठीक। आप एक टाइम पर मल्टीपल फेसबुक पेजेस को मैनेज कर सकते हो, ठीक है, एज वेल एज एम्प्लॉयज़ को मैनेज कर सकते हो कि लाइक मान लीजिए कोई आपके पास यहाँ पर पचास लाइक क्लाइंट्स हैं आपके और हर क्लाइंट का अपना अपना एक एड मैनेजर बना हुआ है, मतलब एड अकाउंट आपका बना हुआ है सेपरेट, ठीक है। तो कितने हो गए, पचास आपके एड अकाउंट भी हो गए, ठीक। अब पचास एड अकाउंट है, अब मान लीजिए यहाँ पर एक एक एम्प्लॉय को आपने यहाँ पर आ, पांच क्लाइंट दे दिए कि आपको पांच क्लाइंट देखना है, लाइक हर एम्प्लॉय को आपने पांच क्लाइंट दे दिए, तो कितने हो गए यहाँ पर टेन एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर आपके फिफ्टी क्लाइंट्स आपके बढ़ गए। तो मतलब यहाँ पर जो दस एम्प्लॉयज़ हैं, इन दस एम्प्लॉयज़ की पूरी एक्टिविटी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वो क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, कितने कैंपेन्स रन कर रहे हैं, क्या रिजल्ट आया है, वो आप इजीली वॉच कर सकते हैं। मतलब कि ये जो दस एम्प्लॉयज़ हैं ये एक दूसरे का काम नहीं देखेंगे, आप इन दसों का पूरा काम देख सकते हो with the help of business manager, ठीक है। आपके पास अगर Business Manager है तो आप मल्टीपल एड अकाउंट मैनेज भी कर सकते हैं, बना भी सकते हैं, मल्टीपल पेजेस आप बना सकते हैं, उनको हैंडल कर सकते हैं। आप यहाँ पर एम्प्लॉयज़ को वर्क लाइक हैंडल आप दे सकते हैं, उनको आप हैंडलिंग दे सकते हैं कि इस क्लाइंट का ये वर्क है, आपने उनको एक्सेस दे दिया, आपको आईडी पासवर्ड देने की ज़रूरत नहीं है, आपको हर क्लाइंट के लिए अलग-अलग कुछ अकाउंट या प्रोफाइल आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंगल Business Manager से आप मल्टीपल क्लाइंट्स को भी आप इजीली टेक केयर कर सकते हैं। बेसिकली Business Manager जो यूज़ होता है बहुत ही बड़े लेवल पे यूज़ होता है। अगर आपकी कोई एजेंसी है, फॉर अ क्लाइंट है, मल्टीपल क्लाइंट्स हैं, एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, multiple, multiple in the sense like more than thirty, twenty five, but यहाँ पर कोई ऐसा नंबर नहीं है, फेसबुक ने यहाँ पर कोई नंबर नहीं दिया है कि आपके पास इतने ही होने चाहिए। ये पूरा एक फ्री टूल है, इजी टू यूज है, ठीक। ये पूरा फ्री टूल है, वो अपन practical भी समझेंगे आने वाली वीडियो में, बट आपको एक पहले एक बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं कि लाइक आप समझ जाए कि Business Manager क्या होता है और उसका यूज़ क्या होता है, राइट। अभी एड अकाउंट के बारे में भी अपन समझेंगे कि एड अकाउंट क्या होता है और उसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, right. Business manager it's a kind of a like platform, it's kind of a tool. वहां पर आप मैनेज कर सकते हो लाइक मल्टीपल क्लाइंट्स को, मल्टीपल लाइक एड अकाउंट्स को, मल्टीपल प्रोफाइल्स को, मल्टीपल पेजेस को आप इजीली टेक केयर कर सकते हैं एंड मल्टीपल एम्प्लॉयज़ को, राइट। सो ये सारा एक प्लेस में हो जाता है, like all, all things are in a single place और वन प्लेस, राइट। ये सारा काम लाइक सिंगल प्लेस पे हो जाता है, like all things are like handle by a single place, like one place. इसी को अपन कहते हैं Business Manager, राइट। नेक्स्ट अपना आता है यहाँ पर। अब इसके देखिए, इसकी कुछ बेनिफिट्स क्या क्या हैं जो मैंने आपको बताया, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स में लिखे गए हैं, आप यहाँ पर देखिए। पहला क्या है, manage multiple pages and multiple ad accounts, ठीक है, with the help of single business manager. देखिए अगर आपके पास यहाँ पर लाइक मान लीजिए फॉर एग्जांपल 10 पेजेस हैं, अगर आपके पास यहाँ पर 10 एड अकाउंट्स हैं, राइट, और उसको आप सिंगल Business Manager से आप इजीली मैनेज कर सकते हैं। That is the importance of business manager, right. आप सिक्योरली शेयर कर सकते हैं, कंट्रोल एक्सेस जो एम्प्लॉय का मैंने आपको बताया था, राइट, आप कंट्रोल एक्सेस दे भी सकते हैं, ले भी सकते हैं एड अकाउंट्स के, पेजेस के, और जो भी दूसरे असेट्स होते हैं विद लाइक किसके, फेसबुक के, राइट। तो आप इसको like with the help of security आप शेयर भी कर सकते हैं और किसी से एक्सेस ले भी सकते हैं, राइट। इजीली यही है थर्ड पॉइंट में, देखिए इजीली ऐड और remove employees and agencies to your account, right. आप किसी एजेंसी को भी ऐड कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं, एम्प्लॉयज को भी ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, राइट। फोर्थ पॉइंट क्या बोलता है, grant permissions, grant different permissions levels based on business objective, right. यहाँ पर कोई एम्प्लॉय है उसको आप एडमिन का एक्सेस दे सकते हैं, मॉडरेटर का दे सकते हैं, एडिटर का दे सकते हैं, एडवर्टाइजर का दे सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर मेंशन है, grant different permissions level based on the business objective. ये एम्प्लॉयज़ के ऊपर, बिजनेस ऑब्जेक्टिव के ऊपर ये डिपेंड करता है कि आपको किस बंदे को क्या परमिशन लेवल देना है, राइट। फिफ्थ पॉइंट क्या है, एक्सेस वैल्यूएबल पिक्सल डेटा। अब लाइक पिक्सल डेटा बेसिकली किस लिए यूज होता है, रीमार्केटिंग के लिए यूज होता है, for a remarketing purpose, right, और अ रीटारगेटिंग पर्पस, राइट। यहाँ पर हर क्लाइंट का आप डिफरेंट जो पिक्सल है उनको डेटा को आप सिंगल प्लेटफॉर्म पे आप इजीली मैनेज कर सकते हैं, वहां पर आपको ज़्यादा परेशानियां दिक्कतें नहीं होती है। सिक्स पॉइंट क्या है, quickly build custom audience for your advertising effort. Custom audience क्या होती है, ये आपका एक तरफ से होता है रीमार्केटिंग के लिए और रीटारगेटिंग के लिए, मतलब कि जो आपके बिजनेस से इंटरेक्ट कर चुके हैं, ऐसी ऑडियंस जो आपके बिजनेस से इंटरेक्ट कर चुकी है, उसी ऑडियंस को वापस से रीटारगेट करना है, that is called custom audience.
सेवेंथ पॉइंट क्या बोलता है यहाँ पर, access the catalogue and build product sets with ease. यहाँ पर आप आपका कोई लाइक क्लोथिंग सेक्टर है, बिजनेस है, क्लोथिंग क्लोथिंग का बिजनेस है, रियल एस्टेट का है, हाउसिंग का है, राइट, सो ट्रैवलिंग का है, तो यहाँ पर हर कैटेगरी का आप कैटलॉग डिजाइन कर सकते हैं, कैटलॉग बना सकते हैं, उसका एक प्रोडक्ट सेट बना सकते हैं और उसको आप लाइक एक्सेस दे भी सकते हैं और एज वेल एज उसकी आप एडवर्टीजमेंट भी रन कर सकते हैं with the help of Facebook ad account. Eighth point क्या है, business level reporting and multiple account. इसकी जो रिपोर्टिंग होती है, राइट, Business Manager से, जो आप फेसबुक का Business Manager होता है उस लाइक उसकी हेल्प से आप सारे एड अकाउंट्स, जो आपके मल्टीपल एड अकाउंट्स होते हैं उनका उनकी उनकी आप रिपोर्टिंग इजीली कर सकते हैं with the help of business manager, right. इस पॉइंट को मैं एक और बार समझाता हूँ। जो आपके मल्टीपल एड अकाउंट्स होते हैं, मल्टीपल जो एड मैनेजर होते हैं जहां से अपनी एडवर्टीजमेंट चलती है, राइट, उसकी पूरी हाई लेवल परफॉर्मेंस जो भी रिपोर्टिंग होती है वो आप Business Manager से आप सिंगल टाइम में इजीली डाउनलोड करके क्लाइंट से भी शेयर कर सकते हैं एंड अपने टीम के साथ भी शेयर कर सकते हैं, राइट। नाइन्थ पॉइंट क्या होता है, Facebook support will refer to business manager when trouble shooting issues. अगर मान लीजिए कोई आपके एडवर्टीजमेंट में कोई Business Manager में इशू आता है तो डायरेक्टली आप यहाँ से एफबी सपोर्ट का यूज कर सकते हैं, लाइक लाइक किस चीज़ के लिए, refer to use of business manager, right, अगर कोई ट्रबल शूट से रिलेटेड इशू आता है तो। टेंथ एंड लास्ट पॉइंट क्या है, मैनेज बिलिंग डिटेल्स, ठीक है, एंड सी स्पेंड थ्रेशोल्ड। मतलब कि आपके जितने भी एड अकाउंट्स हैं, मतलब जैसे कि मैंने क्या बोला, एक आपका यहाँ पर सिंगल, एक फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक आपका सिंगल क्या है, Business Manager है और उसके अंदर दस आपके क्या है कि फेसबुक के एड अकाउंट है, राइट। अब फेसबुक के एड अकाउंट है, अभी इन दस एड अकाउंट में अलग अलग बिलिंग होती है, तो जितनी भी यहाँ पर अलग अलग बिलिंग होती है, जितनी भी आपकी यहाँ पर अलग अलग बिलिंग होती है, आप उसको यहाँ पर एक ही Business Manager से एक्सेस कर सकते हैं, इजीली देख सकते हैं, समझ सकते हैं, राइट। सो ये उसके कुछ ग्रैंड पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Business Manager के, लाइक इसको आप यूज कैसे कर सकते हैं और इसके इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या है, इन दस पॉइंट्स में पूरा इजीली समझाया गया है, राइट। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, फेसबुक एड मैनेजर। ठीक है, फेसबुक एड मैनेजर बेसिकली होता क्या है, ठीक, अपन ने क्या समझा था पहले Business Manager, राइट, कंफ्यूज नहीं होना है। Business Manager एक अलग चीज हो गई फॉर वो कंपनीज के लिए होता है, और एड मैनेजर जो होता है फेसबुक का एड मैनेजर होता है, ये किसके लिए होता है, यहाँ से अपन एडवर्टीजमेंट रन करते हैं, राइट। Business Manager से एड रन नहीं होता है, ठीक है, Business Manager के अंदर फेसबुक एड मैनेजर होते हैं, जो वहां पर एड अकाउंट होता है, ad account and Facebook ad manager एक ही चीज होती है, उसमें कुछ डिफरेंस नहीं होता है, राइट, तो कंफ्यूज नहीं होना। तो Business Manager उसके अंदर आपका एक पार्ट होता है फेसबुक एड मैनेजर का, ठीक। देन जो एड मैनेजर होता है, अपन इसके अंदर क्या करते हैं, मल्टीपल एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। यहाँ से आपको लाइक मैनेज करना है फेसबुक एड्स को कि आपने कितने ऐड रन करे हैं, राइट, क्रिएट कितने करे हैं, एडिट करना है, ऑप्टिमाइज करना है, तो वो पूरा काम जो होता है वो कहाँ पर होता है, आपका फेसबुक एड मैनेजर के थ्रू, राइट। देखिए यहाँ पर क्या है, like ad manager is a Facebook tool that lets to create and manage your Facebook ads, right, like create, uh, create manage your Facebook ads और advertisement. You can like you can view and make changes for see result for all Facebook campaign ad set and ads. मतलब कि लाइक पर्टिकुलरली आप जितनी भी कैंपेन्स रन करते हैं उसके अंदर आप जितनी भी एड सेट्स बनाते हैं, जितनी भी एड कॉपी एड फॉर्मेट बनाते हैं, उस, उसको इजीली आप क्रिएट भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं, लाइक ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं, right, with the help of Facebook ad manager, right. यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड क्या है, like with the help of, यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स हैं वो भी आप एक बार देखिए। देखिए क्रिएट एड कैंपेन्स, एक नहीं, यहाँ पर मल्टीपल कैंपेन्स आप रन कर सकते हो। मतलब जितने भी फेसबुक के एडवर्टीजमेंट के टाइप्स होते हैं, राइट, उनको आप एक टाइम पर आप इजीली टैकल कर सकते हैं। आपको एक टाइम पर लाइक मल्टीपल कैंपेन्स आपको रन करना है तो आप इजीली कर सकते हैं with the help of Facebook ad manager, right. अब क्रिएशन देखिए, like you can use ad creation to design your ad step by step process, right. When you create your ad choose a marketing objective. यहाँ मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव से क्या मतलब होता है कि लाइक पर्टिकुलरली आपको जो टारगेट ऑडियंस सेट करना है, आपको जो लाइक लोकेशन सेट करना है या किन लोगों को आपको एडवर्टीजमेंट दिखाना है, किस टाइप के लोगों को दिखाना है, वो पूरा टारगेटिंग होता है फेसबुक एड मैनेजर के अंदर। लाइक आपको कुछ फॉर्मेट शो करना है कि मुझको यूजर को इमेज वाली ऐड दिखानी है, वीडियो के ऐड दिखानी है, कलेक्शंस ऑफ ग्रुप के ऐड दिखानी है, कराउजल ऐड दिखानी है, तो पूरा काम किसके अंदर होता है, फेसबुक एड मैनेजर के अंदर, राइट। अब यहाँ पर लास्ट आप देखिए, यहाँ पर मैनेज मल्टीपल एड्स, जो मैंने आपको बताया कि आप फेसबुक एड मैनेजर से फॉर सिंगल टाइम आप मल्टीपल एड्स हैंडल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, राइट। आप एड मैनेजर की हेल्प से आप एडिट कर सकते हैं सेटिंग्स, लाइक आपको ऑडियंस एडिट करना है, उसका बजट आपको ऐड करना है, प्लेसमेंट। अब यहाँ पर budget, budget in the sense कि आप कितना पैसा लगा रहे हैं, राइट, फेसबुक पे आप कितना पैसा लगा रहे हैं वो आपका होता है बजट। प्लेसमेंट, आप कहाँ पर दिखा रहे हैं advertisement, like Facebook like stories हो गया, मैसेंजर स्टोरीज हो गया, लाइक इंस्टाग्राम स्टोरीज हो गया, आप कहाँ कहाँ पर एडवर्टीजमेंट दिखा रहे हैं उसका मतलब होता है प्लेसमेंट। तो उसको भी आप एडिट कर सकते हैं कि मेरे को लाइक यहाँ पर ही दिखाना है, ऑडियंस नेटवर्क में ही दिखाना है, मेरे को मैसेंजर में ही दिखाना है, मेरे को इंस्टाग्राम पे ही दिखाना है, तो ईजिली आप उसको मैनेज भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं, like with the help of Facebook ad manager. आप यहाँ पर like many ads and create copies of your ads duplicate, मतलब कि कोई आपकी एडवर्टीजमेंट चल रही है, आपको उसको एडिट नहीं करना है तो उसको आप डुप्लीकेट बना के, लाइव एड को आपको एडिट नहीं करना है, उस एड का आपको लाइक कॉपी बना के या डुप्लीकेट बना के उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं, उसको आप एडिट कर सकते हैं with the help of Facebook ad manager, right. So this is called like Facebook ad manager. अब आता है आपका पर्सनल एड मैनेजर। अब पर्सनल एड मैनेजर क्या होता है, ये बहुत ही सिंपल है और इसको हमको यूज भी करना चाहिए। किस पर्पस से यूज करना चाहिए ये मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे मान लीजिए मेरे मेरे पास कोई मल्टीपल क्लाइंट्स नहीं है, ठीक है, मेरे पास मान लीजिए दो तीन क्लाइंट्स हैं, ठीक, बहुत छोटा सा एक स्टार्टअप है या बिजनेस है, दो तीन क्लाइंट से फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं पर्सनल एड मैनेजर का इजीली यूज़ कर सकता हूँ। पर्सनल एड मैनेजर के लिए मेरे को यहाँ पर कोई भी Business Manager की नीड नहीं होती है। यहाँ पर सिंगल केवल प्रोफाइल लगती है और प्रोफाइल प्रोफाइल तो सभी में लगती है, आपके पास प्रोफाइल होना ज़रूरी है। प्रोफाइल से डायरेक्टली आप, आप एड मैनेजर फर्स्ट टाइम आप खोलते हैं तो आपका ये पर्सनल एड मैनेजर ही खुलता है, राइट। तो यहाँ पर आपको अलग से कोई Business Manager है उसके अंदर एड अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। आप डायरेक्टली प्रोफाइल से जब ओपन करेंगे तो आपका पर्सनल एड अकाउंट या Personal Business Manager ही खुलेगा, पर्सनल एड मैनेजर ही खुलेगा, राइट। देखिए क्या लिखा है यहाँ पर, the personal ad manager created from profile and may or not may be attach to the business manager. ये अटैच नहीं रहता है आपके Business Manager से, ठीक है। In this personal ad manager payment can be done through like through a debit card, credit card, net banking, UPI and Paytm. Here you may attach your card और filling amount using any of above method. अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, पर्सनल एड मैनेजर में क्या होता है, बेसिकली आपको जो बजट सेक्शन रहता है, ठीक है, जहां पर आप पेमेंट ऐड करते हैं, जहां पर आप अमाउंट ऐड करते हैं कि मेरे को कहां कहां पर एडवर्टीजमेंट दिखानी है, ठीक है। आपने बजट सेट करा वन थाउजेंड रुपीज़, अब जो वन थाउजेंड रुपीज़ आप ऐड करने जाएंगे फेसबुक के बिलिंग में तो आपको यहाँ पर इतने सारे वो ऑप्शंस देगा अमाउंट ऐड करने के लिए, लाइक डेबिट कार्ड से लेकर आपका पेटीएम तक का इतना सारा लाइक एक, एक, एक स्ट्रक्चर देगा कि लाइक आप इसके थ्रू आप अमाउंट ऐड कर सकते हैं। ये ऑप्शन केवल पर्सनल एड मैनेजर में आता है। आप जब कोई नया Business Manager बनाएंगे उसके अंदर जब आप मल्टीपल एड अकाउंट बनाएंगे तो वहां पर आपको ना नेट बैंकिंग देगा, ना आपको यूपीआई देगा, ना आपको पेटीएम देगा। आपको केवल डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से ही आपको पेमेंट करना होगा। यह आपका कब होता है कि जब आप कोई नया Business Manager बनाते हैं, उसके अंदर कोई आप मल्टीपल एड अकाउंट बनाते हैं, तो वहां पर आपको जो पेमेंट के ऑप्शंस आते हैं कि आपको कहाँ से ऐड करना है अमाउंट, तो केवल वो दो ही आएंगे। पर्सनल एड मैनेजर में इतने सारे ऑप्शंस रहते हैं। तो ये बेसिकली डिफरेंस होता है business manager, Facebook ad manager and personal ad manager, right. ये एक तो आपको थ्योरेटिकल थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया है कि ये ये चीज़ें होती हैं, लाइक बेनिफिट्स हैं लाइक Business Manager की, फेसबुक एड मैनेजर की और पर्सनल एड मैनेजर की, राइट। तो इसको थोड़ा सा अपन practical समझेंगे कि लाइक इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं और किस तरीके से हो सकता है, और इसको क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे अपन। Business Manager आपको क्रिएट करना है, उसके अंदर मल्टीपल एड अकाउंट्स बनाना है या किसी को एक्सेस देना है या किसी से एक्सेस लेना है तो अपन कैसे कर सकते हैं वो अपन समझेंगे practically. So let's come to my screen. So guys, अपन ने पीपीटी में क्या समझा था बेसिकली कि लाइक आपके ad manager, personal ad account और एड अकाउंट में डिफरेंस क्या होता है और इनके मेन मेन पॉइंट्स क्या होते हैं, ये अपन ने बेसिकली समझे थे। इस वीडियो में अपन समझेंगे इनका प्रैक्टिकल यूज़, राइट, कि लाइक आपको Business Manager का एक्सेस आपको देना है या किसी से लेना है, ठीक, उसका यूज़ क्या होता है, कैसे बनाते हैं, एक Business Manager में आप मल्टीपल एड अकाउंट कैसे बना सकते हैं, ठीक, आपका पर्सनल एड अकाउंट क्या होता है, ये आज अपन अभी प्रैक्टिकली समझते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डायरेक्टली एड मैनेजर पे आता हूँ, आपको मेन्यू पे जाना है, देन आपको एड्स पे क्लिक करना है, तो आप एड मैनेजर पे आ जाएंगे। ये जो ओपन हुआ है ये आपका पर्सनल एड अकाउंट होता है। मतलब आपका अगर फेसबुक का नया अकाउंट है, नई प्रोफाइल है, नई प्रोफाइल से आप डायरेक्टली मेन्यू पे जाकर ऐड पे क्लिक करते हैं और जो डैशबोर्ड आपके सामने ओपन होता है वो आपका सिंपल सा पर्सनल एड अकाउंट होता है, ठीक। पर्सनल एड अकाउंट के लिए Business Manager की नीड नहीं होती है, ठीक है। अब ये मेरा पर्सनल एड अकाउंट खुल गया है, ठीक है, इसको मैं यहाँ से कैंसिल करता हूँ। Business Manager में जाने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। पहला तरीका क्या है कि आप अपना यहाँ पर एड मैनेजर खोलिए। एड मैनेजर खोलने के बाद आप, आप डायरेक्टली यहाँ पर बिजनेस सेटिंग पे जाओ। बिजनेस सेटिंग पे आप जैसे ही जाओगे वैसे ही आप Business Manager पे आप विजिट कर जाएंगे। ये एक पहला तरीका हो गया। सेकंड तरीका क्या होता है कि आप यहाँ पर लिखिए business dot facebook dot com slash overview, ये डायरेक्टली आप लिखेंगे तो भी आपका Business Manager ओपन हो जाएगा, राइट। देखिए ये भी आपका Business Manager ओपन हो गया। यहाँ पर भी मैंने आपको क्या बताया था कि यहाँ पर आप मल्टीपल एड अकाउंट जितने भी होते हैं आप मैनेज कर सकते हैं, पेजेस को आप मैनेज कर सकते हैं, एम्प्लॉयज़ जो आपके पीपल्स हैं उनको आप मैनेज कर सकते हैं, और सारा ये आपको एक ही प्लेस पे मिलेगा। और ये भी आपका फ्री टूल है पूरा, लाइक इसके लिए ना फेसबुक को कोई चार्ज देना है ना किसी थर्ड पार्टी को चार्ज देना है, राइट। अब यहाँ पर ये ओपन हुआ, मैं यहाँ पर बिजनेस सेटिंग पे जाता हूँ, आपको ऑल टूल पे जाना है। ऑल टूल पे जाने के बाद आप नीचे देखेंगे, अब नीचे जो आप ये देख रहे हैं, ठीक है, अभी ये जो मैनेज बिजनेस आपको दिख रहा है, ठीक है, ये मैनेज बिजनेस जो है ये आपका क्या है ना बिजनेस लेवल पे सेटिंग होती है, ठीक है। मतलब जो आपका Business Manager होता है ये आपकी उस लेवल पे सेटिंग होती है। ये जो आपका एडवर्टाइज दिख रहा है ये आपका एड अकाउंट लेवल पे सेटिंग्स होती हैं, और जो एनालाइज और रिपोर्ट होता है ये आपकी रिपोर्टिंग के लिए होती है कि आपका कैंपेन कैसे चल रहा है, क्लाइंट को रिपोर्ट देनी है, क्या देनी है, ठीक, परफॉर्मेंस आपको मेजर करना है, एनालिटिक्स आपको देखना है, तो ये सारा इधर से होता है, एनालाइज एंड रिपोर्ट से, ठीक। एंगेज कस्टमर्स और सेल प्रोडक्ट, ये एक ई कॉमर्स के लिए होती हैं चीज़ें, कैटलॉग्स बनाना है आपको, स्टोर लोकेशन ऐड करनी है, ये उस लिए यूज़ होता है। तो अभी क्या कर रहे हैं अपन, बिजनेस पे जाते हैं, बिजनेस सेटिंग पे आपको जाना है। जैसे आप बिजनेस सेटिंग पे क्लिक करते हैं वैसे ही आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके Business Manager पे, राइट। अब यहाँ पर देखिए आपके रिडायरेक्ट कर दिया उसने Business Manager पे। अब इस Business Manager में जितने भी आपके Business Manager बने हैं वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। अब जैसे यहाँ पर कितने मेरे बने, चार Business Manager बने, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर भी आएंगे तो यहाँ पर देखिए दोनों का डैशबोर्ड एक ही है, मतलब सेम है, बट ओपन करने का लाइक तरीका अलग है। अब यहाँ पर मैं डायरेक्टली क्रिएट नया बिजनेस कर सकता हूँ, ठीक है, ये देखिए यहाँ पर क्रिएट करके नया बिजनेस कर सकता हूँ, और यहाँ से भी मैं डायरेक्टली क्रिएट अकाउंट कर सकता हूँ। यहाँ से आपको देखना है कि आपके पास कितने हैं यहाँ पर, यहाँ से भी आप इजीली देख सकते हैं। और ये देख रहे हैं ये पर्सनल एड अकाउंट है हिमांशु का, ठीक है। जो मेरी आईडी से मैंने ओपन करा वो पर्सनल एड अकाउंट होता है और ये सारे Business Manager है, राइट। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कितने दिख रहे हैं आपको, एक दो तीन चार पाँच, टोटल फाइव है, ठीक है। यहाँ पर आपको कितने दिख रहे, दिख रहे, कितने दिख रहे हैं टोटल, फोर, ठीक। जो पर्सनल एड अकाउंट है वो आपका Business Manager में इंक्लूड नहीं होता है, वो एड ऑन नहीं होता है। मैं यहाँ से क्या करता हूँ, डायरेक्टली एक नया अकाउंट क्रिएट करता हूँ, मतलब कि एक नया Business Manager क्रिएट कर रहा हूँ। उसके अंदर अपन क्या करेंगे, मल्टीपल एड अकाउंट क्रिएट करेंगे। फिर उसके अंदर क्या करेंगे अपन, मल्टीपल पेजेस वगैरह हो गए, एक्सेस देना है लेना है, कैसे कर सकते हैं वो अपन देखते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया WsCube Tech लर्निंग के नाम से और यहाँ पर नाम डाल देते हैं WsCube Tech हिमांशु, ठीक है। यहाँ पर आपके बिजनेस का नाम आएगा और यहाँ पर आपका नाम आएगा और यहाँ पर आपको आपके बिजनेस की ईमेल एड्रेस डालनी है। अगर आपके पास ऑफिशियल ईमेल एड्रेस है तो मैं ज़्यादा उसको प्रेफर करूँगा कि आप उसको डालिए। अगर नहीं भी है तो यहाँ पर आप जीमेल, आहू, ठीक है, जो आपकी थर्ड पार्टी है वो लाइक उनके आप जीमेल एड्रेस डाल सकते हैं, उनके आप ईमेल एड्रेस आप इजीली डाल सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ Himanshu dot WsCube Tech at the rate Gmail dot com, ठीक है। यहाँ पर मेरा मैं पूरा फ्रेश है आपको बता रहा हूँ, लाइक ये ईजीली करेगा आपको कनेक्ट करने में। अब यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्या करा कि लाइक अपना पूरा Business Manager सेटअप करा। अब जो मैंने ईमेल आईडी डाला है Himanshu dot WsCube Tech at the rate Gmail dot com, उस पर क्या होगा, उस पर आपका कंफर्मेशन मेल गया है, वो भी अपन चेक कर लेते हैं। अभी ये ईमेल आईडी पे मैं चेक कर लेता हूँ, केवल आपको वेरीफाई करना है यहाँ से और कुछ नहीं करना है। इसको मैं डन भी करूँगा, ये आपको Business Manager क्रिएट करके दे देगा, ठीक है। जैसे ही मैं डन करूँगा, जो आपने नया Business Manager बनाया है WsCube Tech लर्निंग के नाम से, वो आपको पूरा यहाँ पर सिस्टमेटिकली क्रिएट करके दे देगा। फ़र्क इतना आएगा कि यहाँ पर आपको ईमेल एड्रेस वेरीफाई नहीं करेंगे तो आपको ये बिजनेस इन्फो की सेटिंग्स आपको प्रोवाइड नहीं करेगा। तो यहाँ पर अपन डायरेक्टली अभी इसको वेरीफाई कर लेते हैं। सोशल पे गए, देखिए यहाँ पर ये आया आपको कंफर्मेशन ईमेल एड्रेस आया, यहाँ पर इसको अपन वेरीफाई कर लेते हैं, कंफर्म नाउ, दैट्स इट. ये कंफर्म नाउ कर लिया, मतलब आपका Business Manager सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब क्रिएट होने के बाद इसको मैं डायरेक्टली एक बार रिफ्रेश करके भी देख लेता हूँ कि ये आपको जो एरर का नोटिफिकेशन है आपको नहीं देना चाहिए। देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ गया, your email, email address has been verified. अब ये आपका सक्सेसफुली बन गया, देखो WsCube Tech लर्निंग के नाम से ये आपका क्या बन गया है, Business Manager. अब इस Business Manager का मेरे को एक्सेस देना है अगर किसी को, ठीक है, तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, नाम से, ईमेल एड्रेस से या उसकी आईडी से, ठीक है, जो आपकी आईडी रहती है ये वाली, जो आपकी ये आईडी है ऊपर आप देख रहे हैं यूआरएल में, ठीक है, जो आपकी बिजनेस आईडी है उससे आप यहाँ पर दे सकते हैं। अब यहाँ पर लाइक ये आपका तो वेरीफाई हो चुका है। अभी क्या करते हैं अपन यहाँ पर, जैसे कि मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पर अपन ऐड कर लेते हैं। जैसे मैंने ऐड पे क्लिक करा, ठीक, यहाँ पर आपको ईमेल एड्रेस डालना है जिसको आपको इस Business Manager का, एड अकाउंट का नहीं, इस Business Manager का आपको अगर एक्सेस देना है तो जैसे ही आप यहाँ पर ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर आप दो ऑप्शन, एक तो मैंडेटरी होगा, लाइक वो आपका ऑटोमेटिकली क्लिक होगा एम्प्लॉय एक्सेस, मतलब ऑटोमेटिकली उसका एम्प्लॉय एक्सेस का जाएगा। एडमिन एक्सेस, यहाँ पर एडमिन, एडमिन एक्सेस का मतलब क्या है कि उसके पास फुल्ली कंट्रोल चला जाएगा, मतलब जो कंट्रोल आपके पास है वो पूरा कंट्रोल उसके पास भी रहेगा। वो चाहे तो किसी को ऐड कर सकता है, पीपल को एड अकाउंट बना सकता है, एडिट कर सकता है, मतलब ईच एंड एवरीथिंग कर सकता है।
एम्प्लॉय एक्सेस में क्या होगा, उसमें वो उसके बाद सारे कंट्रोल्स नहीं रहेंगे, सारे टूल्स नहीं रहेंगे, लिमिटेशन रहेगी, उस लिमिटेशन को वो क्रॉस नहीं कर सकता है। यहाँ से एडमिन का एक्सेस आपको ऑन करना है, यहाँ पर उसका ईमेल एड्रेस डालना है और देन आपको लाइक कंफर्मेशन लाइक मेल जाएगा उसके बाद, वो जैसे ही उसको कंफर्म करता है उसके बाद Business Manager का एक्सेस चला जाएगा। ये सिंपल सा होता है लोगों को इनवाइट करना फॉर your business manager. अब अकाउंट्स में आते हैं, ठीक है। ये ये जो आपको तीन दिख रहे हैं ये किस चीज़ के लिए है, for a business manager settings. Accounts ये किसके लिए है, ये आपके एड अकाउंट्स के लिए। अब एड अकाउंट्स अगर मेरे को बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर एड अकाउंट, अभी ये पूरा फ्रेश था अपना Business Manager, तो यहाँ पर कोई भी एड अकाउंट नहीं होगा। देखिए यहाँ पर कोई भी एड अकाउंट नहीं है। WsCube Tech Learning does not have any ad account yet, यहाँ पर कुछ भी एक्सेस नहीं है, ठीक। मैनेज योर एड अकाउंट यहाँ पर अपन ऐड कर लेते हैं। अब देखो तीन तरीके से होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका ऐड एन एड अकाउंट, दूसरा होता है आपका request access to ad account, तीसरा होता है क्रिएट न्यू। तो यहाँ पर तीनों तरीके से आप कर सकते हो। आपको ऐड करना है किसी का एड अकाउंट, ठीक है, तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। रिक्वेस्ट एक्सेस अगर किसी से लेना है एड अकाउंट की तो आप यहाँ पर वो चीज़ कर सकते हैं। आपको नया फ्रेश एड अकाउंट बनाना है तो वो भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। सबसे अच्छी खासियत क्या होती है इस चीज़ की कि लाइक मान लीजिए आपके पास कोई Business Manager है या आपका खुद का है, अगर आपका एक एड अकाउंट फेसबुक ने लाइक एनी रीज़न ब्लॉक कर दिया, ठीक, अगर उसने तो ब्लॉक कर दिया तो मतलब कि लाइक उससे आप ना कैंपेन बना सकते हैं ना आप कुछ भी एक्टिविटी कर सकते हैं। तो एटलीस्ट आप यहाँ पर मल्टीपल एड अकाउंट आप बना सकते हैं। मल्टीपल एड अकाउंट्स में सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपका Business Manager ब्लॉक नहीं होगा और आपका काम नहीं रुकेगा। लाइक आपका एड अकाउंट अगर ब्लॉक हो गया तो वहाँ पर फिर चीज़ें जो रिसोर्सेज होती हैं कैंपेनिंग रन करने की वो आपकी वहीं पर ब्लॉक हो जाती है। तो आप एक नहीं मल्टीपल एड अकाउंट यहाँ पर बना सकते हैं। मैं क्रिएट न्यू एड अकाउंट बनाता हूँ। देखिए यहाँ पर एड अकाउंट नेम जैसे कि यहाँ पर डाल देते हैं अपन WsCube Tech course, ठीक है, ये मैंने डाल दिया। आपका टाइम जोन कैलकाटा का रहेगा। करेंसी यहाँ पर अपन आईएनआर ले लेते हैं कि India का है तो आईएनआर यहाँ पर करेंसी ले लेते हैं, क्योंकि इसी पे ही चीज़ें क्या करती है, टैक्स डिसाइड करती हैं जो जीएसटी होता है वो अभी आगे मैं आपको बताऊंगा। This ad account will be used for like ये अभी ओन अपने बिजनेस के लिए, अगर किसी अनदर बिजनेस या क्लाइंट के लिए तो यहाँ पर आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको एग्जिस्टिंग पार्टनर या फिर जो connecting using their business ID, उनकी जो बिजनेस आईडी रहती है, ठीक, जैसे कि इसकी बिजनेस आईडी क्या है, ये है, तो ऐसी उनकी बिजनेस आईडी क्या रहती है वो आपको यहाँ पर डालना है जिससे वो कनेक्ट कर लेंगे, राइट। तो यहाँ पर वो भी चीज़ कर सकते हो और आपको सेल्फ अपने बिजनेस के लिए करना है तो यहाँ पर वो भी ले सकते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पर क्रिएट करा तो ये आपको क्या होगा, एक एड अकाउंट इजीली क्रिएट हो जाएगा। ये आपका easily add people to site permission, आपको पीपल्स को ऐड करना है, जैसे यहाँ पर अभी मैंने बनाया था वो यहाँ पर मैं ऐड कर रहा हूँ। अब आपको कौन कौन सा एक्सेस देना है यहाँ पर आप ले सकते हो, मैनेज एक्सेस का देना है, ठीक है, मैनेज कैंपेन्स का देना है, व्यू परफॉर्मेंस का देना है, मैनेज क्रिएटिव हब मोकअप का देना है, या पूरा कंट्रोल देना है कि भैया इजीली वो बंदा पूरा एड अकाउंट को मैनेज कर लेगा। मतलब ऐड चलाने से लेकर फाइनेंस से लेकर परमिशन से लेकर सेटिंग से लेकर पूरा एक्सेस उसके पास रहेगा।
अगर आप फुल कंट्रोल देते हैं तो। यहाँ पर मैंने इसको असाइन करा, यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली आपका एड अकाउंट बन भी गया और आपको असाइन भी हो गया, राइट। यहाँ से आपको पेमेंट इन्फो जो है वो आप ऐड भी कर सकते हो। ये अपन नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे कि पेमेंट इन्फो की इंपॉर्टेंस क्या होती है और बिलिंग में कैसे सेटअप करना होता है, ठीक, ये अपन नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो इसको अभी यहाँ पर मैं नहीं समझा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इसको क्लोज करा, इसको एग्जिट कर देते हैं। अभी आपका एड अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो गया, ठीक है। अब ऐसे ही अगर पेज, यहाँ पर आपको पेज बनाना है तो सेम सेम चीज़ें आप यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर वही add add a page, request access to a page और क्रिएट न्यू पेज। तो क्रिएट न्यू पेज है, ठीक है। यहाँ पर आपका लोकल बिजनेस और कंपनी, कोई प्रोडक्ट है, कोई ब्रांड है, आर्टिस्ट है, बैंड है, पब्लिक फिगर है, एंटरटेनमेंट है, क्या लाइक कॉज है, कम्युनिटी है। आपका पेज, आपका बिजनेस किस चीज़ से रिलेट करता है वो आपको कैटेगरी यहाँ पर लेनी है, ठीक है। ये it's a kind of a business category. तो यहाँ पर मेरी क्या है ना, कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन कंपनी का लेते हैं, यहाँ पर पेज नेम डाल देते हैं WsCube Tech लर्निंग के नाम से। मैं लर्निंग के नाम से इसलिए ले रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अपन ने जो Business Manager बनाया है वो भी WsCube Tech लर्निंग के नाम से बनाया है। तो इजीली मुझको कनेक्ट कर पाए, चीज़ें कनेक्ट कर पाए कि हाँ लाइक जो मेरा बिजनेस पेज है, ठीक है, उसी के नाम से Business Manager बनाया है, तो वो इजीली एक कनेक्टिविटी बन जाती है। मगर ये कंपलसरी नहीं है कि आप अगर सेम पेज है तो आपको सेम Business Manager बनाना है या आपको एड अकाउंट बनाना है, तो ऐसी कुछ कंपलसरी नहीं है। बट चीज़ें रिलेट करने के लिए एक सिस्टमेटिक स्टेप होता है, ठीक है, उसको समझने के लिए तो अपन एक फॉर्म डिसाइड करते हैं, एक स्टेप डिसाइड करते हैं, तो वो सिंपल सी चीज़ है। तो यहाँ पर मैंने WsCube Tech लर्निंग ले लिया, यहाँ पर कैटेगरी ले लेते हैं अपन एजुकेशन, ठीक है, और क्रिएट अ पेज। तो यहाँ पर ये आपका WsCube Tech लर्निंग के नाम से इजीली पेज क्रिएट हो जाएगा। देखिए ये आपका इजीली पेज क्रिएट हो गया। आपको यहाँ से इस पेज का W S WsCube Tech learning का आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको रिमूव भी करना है पेज, आप कर सकते हैं, ठीक है। आपको पीपल को ऐड करना है तो यहाँ से आप लोगों को एक्सेस भी दे सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से लोगों को एक्सेस दे सकते हैं, यहाँ से मैनेज फुल्ली कंट्रोल, ठीक है। यहाँ पर असाइन करना है तो डायरेक्टली आप असाइन भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको ऐड करना है तो यहाँ पर आप ऐड पेज कर सकते हैं, वापस से आप नया पेज बनाना है, रिक्वेस्ट एक्सेस न्यू पेज करना है वो भी कर सकते हैं। सेम इट इज़ फॉर, मतलब ये नया पेज, ठीक है, एक तो अपन ने बनाया, आपको और मल्टीपल अगर बनाना है तो यहाँ से भी आप बना सकते हो, ठीक है। किसी का पेज का एक्सेस लेना है तो वो भी आप ले सकते हो, मतलब लिमिटेशन नहीं है यहाँ पर। सेम फॉर एड अकाउंट, ठीक है, जो मैंने आपको बताया, यहाँ पर आपको एक और एड अकाउंट बनाना है तो यहाँ से आप नया एड अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो, उसके लिए भी कोई लिमिटेशन नहीं है। यहाँ कोई देखिए सेम आपको एड अकाउंट नेम और आपका करेंसी यहाँ पर आईएनआर डालना है, जिस भी कंट्री है, जैसे मान लो कोई फॉरेन का क्लाइंट है तो उसको आपको उस स्टे उस कंट्री की जो आपकी करेंसी रहती है वो आपको यहाँ पर लेना है। जैसे मान लीजिए कोई रशिया का मेरा क्लाइंट है तो यहाँ पर मैं रशियन करेंसी लूँगा, तो उस उस पर आपका डिपेंड करता है, एक तो क्लाइंट आपका कहाँ का है, ठीक है, इंडियन है तो आपको आईएनआर लेना है। क्यों, रीज़न क्या होता है सबसे बड़ा, क्योंकि जिस कंट्री पे हर कंट्री का अपना टैक्स पे अलग अलग होता है, ठीक है। अगर आपने ज़रा से भी गलती कर दी तो वहाँ पर क्या होगा, क्लाइंट आप पे थोड़ा सा नाराज़ हो जाएगा। रीज़न बिहाइंड, क्योंकि हर कंट्री का टैक्स पे अलग है और हर किसी को रिटर्न भी चाहिए होता है। अब से India है तो India में क्या रहता है, एटीन परसेंट आपका जीएसटी लगता है, तो यहाँ पर जीएसटी इन्फॉर्मेशन आपको पेमेंट में डालना पड़ता है, जो बिलिंग सेटअप होता है वहाँ पर आपको डालना पड़ता है, जिससे अपन को जीएसटी रिटर्न में मिलता है, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा मैं। तो ये ये अभी अपन ने क्या देखा, लाइक आपको Business Manager का एक्सेस देना है या लेना है तो आप कैसे कर सकते हैं। ये पीपल पे जाकर अपन ने देखा था, क्रिएट करके नया एड अकाउंट में मल्टीपल पेजेस आपको कैसे बनाने हैं एड अकाउंट के अंदर, फिर आपको मल्टीपल एड अकाउंट कैसे बनाना है या उसका एक्सेस लेना है या देना है, तो वो अपन ने यहाँ पर देखा था। आ, इसकी कुछ मैं आपको सेटिंग्स भी दिखा दूँ। अब इतने सारे ऑप्शंस रहते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए डेटा सोर्स है, ठीक है, ये किस चीज़ के लिए होता है, ये आपका पिक्सल के लिए होता है, मतलब कि रीमार्केटिंग के लिए होता है, कस्टम ऑडियंस के लिए होता है, लुक लाइक ऑडियंस के लिए होता है। मतलब जो आपके बिजनेस से इंटरेक्ट कर चुके हैं उन बंदों को वापस से रिटारगेट करना है या उनकी जैसी सिमिलर ऑडियंस आपको बनानी है, तो वो उस पर्पज से ये आपका डेटा सोर्स यूज़ होता है। ये Business Manager लेवल पे भी होता है और एड अकाउंट लेवल पे भी होता है। देन ब्रांड सेफ्टी, अब ब्रांड सेफ्टी क्या होता है, लाइक यहाँ पर आपको कोई चीज़ ब्लॉक करनी है, ठीक है, मतलब ये एक अलग अलग सिनेरियो है, ये आपको मैं एक अलग वीडियो में समझाऊंगा, बट आपको हिंट दे देता हूँ। अब जैसे कि क्या होता है, फेसबुक में एक पब्लिशर लिस्ट होती है, मतलब जहाँ जहाँ पर आपकी ऐड दिखती है उसको अपन कहते हैं प्लेसमेंट, ठीक, जहाँ जहाँ पर आपकी एडवर्टीजमेंट शो होती है। अब जैसे कि आपका एक ऑडियंस नेटवर्क हो गया, मतलब कि एक पार्टनर एप्लीकेशन और पार्टनर वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पर एडवर्टीजमेंट आपकी शो होती है, इन स्ट्रीम वीडियोस होती है वहाँ पर आपकी एड शो होती है, इंस्टेंट आर्टिकल होता है, ये एक प्लेसमेंट के टाइप्स है सारे, यहाँ पर आपकी एडवर्टीजमेंट शो होती है। तो वो क्या है ना, ब्रांड सेफ्टी के अंदर आता है। अगर आपको उस पर कंट्रोल रखना है तो वो अपने हाथ में रहता है। अगर मैं चाहूँ तो मेरे को इन्हीं एप्लीकेशन पे ऐड दिखाना है, मैं चाहूँ तो मेरे को इन पे नहीं दिखाना है, इन वेबसाइट्स पे मुझको ऐड नहीं दिखाना है, इन लाइक वीडियोस के बीच में मेरे को ऐड नहीं दिखाना है, इन पेजेस में मेरे को ऐड नहीं दिखाना, तो वो मेरे हाथ में कंट्रोल रहता है। तो मैं यहाँ से ब्लॉक कर सकता हूँ डोमेन को भी और एक लाइक ब्लॉक लिस्ट में प्रिपेयर कर सकता हूँ कि मेरे क्लाइंट का या मेरी जो एडवर्टीजमेंट मेरी यहाँ पर शो नहीं होनी चाहिए। उसी चीज़ को अपन कहते हैं brand safety. Then registration, integration, ये अपन आगे समझेंगे वीडियोज़ में, ठीक है। जैसे जैसे आपके ऑडियंस टारगेटिंग जो मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव है तो उन पार्ट्स को अपन समझेंगे, राइट। अब यहाँ पर जैसे बिजनेस इन्फो समझा देता हूँ मैं। अब बिजनेस इन्फो क्या होता है कि जो मैंने आपको बताया कि लाइक यहाँ पर आपको लाइक पूरा सिस्टमेटिक आपने जो Business Manager क्रिएट करा है, ठीक है, लाइक किस बिजनेस के बिहाफ में है आपका बिजनेस, वो आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर डालनी है। आपको लगता है कि यार अब ये क्लाइंट खत्म हो गया, क्लाइंट चला गया है, इसका कुछ काम नहीं है, तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं अपना Business Manager. आप Business Manager को डिलीट करोगे तो उसके अंदर जितने भी एड अकाउंट बने हैं वो सब ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगे। अब जैसे यहाँ पर आपके बिजनेस डिटेल आपको डालना है, आपका legal name of a business, address, business phone number, websites, tax IDs, ठीक है, आपका बिजनेस वेरिफिकेशन स्टेटस, ठीक है, ये आपका, ये आप जब ऊपर डालेंगे, ठीक है, डिटेल्स वगैरह डालेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका वेरीफाई कर देगा। अब ये कुछ हिस्ट्री है यहाँ पर, अभी एड अकाउंट कितने क्रिएशन है, ठीक है, यहाँ पर आप अभी एक ही एड अकाउंट बनाया अपन ने, आपने देखा अभी WsCube Tech लर्निंग के नाम से, वो अपना एक एड अकाउंट तो यहाँ पर एक ही दिखा रहा है, ठीक है। ये टू फैक्टर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन वगैरह है, ठीक, नाम क्या लिया था WsCube Tech हिमांशु, और ये ईमेल एड्रेस मैंने लिया था, ठीक है, लाइक जिस पे कंफर्मेशन आया था मेरे को वेरीफाई का जब Business Manager मैंने बनाया था, राइट। सो ये यहाँ पर आपको बिजनेस की इन्फॉर्मेशन आपको हंड्रेड परसेंट डालनी है। अब रिगार्डिंग द पेमेंट मेथड या पेमेंट इन्फॉर्मेशन है वो अपन नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे।
Like till then take care, bye bye.